अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम वीक 11 के लेक्चर 21 और 22 के साथ हैं। लास्ट वीक में हम लोगों ने जो थे जीयूआई फंक्शन स्टार्ट किए थे, जो जी जीयूआई विजेट्स होते हैं आपके पास। तो उसमें लास्ट वीक में जो हमने देखे थे वो हमने देखा था बेसिक विंडो कैसे क्रिएट की जाती है, उन विंडोज़ में लेबल्स का यूज़ कैसे किया जाता है, बटन्स कैसे लगाए जाते हैं, टेक्स्ट बॉक्सेस कैसे लगाए जाते हैं। ये भी वो मेन सिर्फ वो विजेट्स हैं जो कि हमारे पास न्यूमेरिकल एनालिसिस में इम्प्लीमेंटेशन के तौर पे यूज़ होंगे। तो आज जो हम स्टडी करने जा रहे हैं वो है हमारे पास canvas widgets, text box widgets और कॉम्बो बॉक्स और चेक बॉक्सेस, और लास्ट में हम जो है बाइसेक्शन मेथड की इम्प्लीमेंटेशन देखेंगे यूजिंग जीयूआई विजेट्स तो पाइथन में। चलें चलते हैं अपने लेक्चर की जानिब। सबसे पहले हमारे पास canvas विजेट। canvas विजेट आपके पास होता क्या है? canvas विजेट आपके पास बेसिकली ग्राफिक फैसिलिटीज प्रोवाइड करता है टीकिंटर को, और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का गैजेट है जिसके थ्रू हम लोग जो है प्लॉट्स बना सकते हैं, कुछ ग्राफिक्स क्रिएट कर सकते हैं और डिफरेंट और किस्म के जो कस्टम विजेट्स हैं वो बना सकते हैं। और ये जनरल पर्पस होता है। लाइक इसके थ्रू हम ये कहें कि जिस तरह हमने किसी सॉफ्टवेयर की स्टेटस बार बनानी है, हम उसको जो है बाय यूजिंग रेक्टेंगल जो है वो हम ड्रॉ कर सकते हैं। इसमें हमारे पास लाइंस पाई जाती हैं, रेक्टेंगल पाई जाती हैं, पॉलीगॉन्स पाई जाती हैं और भी डिफरेंट किस्म के फंक्शंस पाए जाते हैं। अब यहाँ पे canvas विजेट की छोटी सी एग्जांपल ली गई है कि ये देखें, ये सबसे पहले जो था उसने ए, ए, आपके पास एक मास्टर विंडो बनाई है टीके के नाम से, और यहाँ पे हम लोग जो है वो इंपोर्ट करना, इसने इंपोर्ट नहीं किया टीकिंटर को, आप इंपोर्ट कर लें। फ्रॉम tkinter import स्टेरिक और इसमें हमारे पास ये फ्रॉम का जो एफ है ये स्मॉल होगा। हाँ जी, अच्छा, अब आपके पास सबसे पहले हमने जो, क्योंकि ये आपके पास जो कंस्ट्रक्टर है ये टीकिंटर में पाया जाता है, तो इस लिहाज से फ्रॉम टीकिंटर इंपोर्ट स्टेरिक किया। उसके बाद मैंने एक मास्टर के नाम की विंडो बनाई है। अब जो है एक कैनवस ऐड किया है। सबसे पहले कैनवस के जो ऑप्शंस आ रही हैं वो उसमें हमें बताना होगा कि भाई हमारे पास हम किस विंडो में ऐड अप कर रहे हैं, उसकी विड्थ क्या है और उसकी हाइट क्या है। ये विड्थ और हाइट आपके पास कैनवस की डिक्लेयर हो गई और हमने उसे पैक के थ्रू उसे जो है आपके पास विंडो से एसोसिएट कर दिया। तो सबसे पहले जो चीज़ क्रिएट होगी वो ये आपके पास कैनवास पूरी की पूरी विंडो जो अपनी जगह ले रही है। तो इसकी विड्थ 200 और इसकी हाइट जो है वो 100 की है। उसके बाद W dot create line, W canvas ही है। अब उसी कैनवस में आपके पास लाइन भी क्रिएट की जा रही है। आप डिफरेंट कैनवस भी बना सकते हैं। अभी फिलहाल इस कैनवस के जो है हम ऑब्जेक्ट्स बना रहे हैं। क्रिएट लाइन कहां से कहां तक, 0 0 से लेके 200 और 100 तक। ये पॉइंट जो है आपका वो आपका 0 0 पॉइंट कहलाता है। 0 0 से लेके 200 बाय 100 ये वाला पॉइंट आपके पास। तो ये वाली लाइन जो है ये डिक्लेयर की है आपके पास। दूसरा एक और क्रिएट लाइन की 0 100 एक्स 0 वाई 100 ये वाला पॉइंट से 200 0 200 एक्स में और वाई में 0 200 0 ये वाला पॉइंट है आपके पास। फिल किया रेड से और आपके पास डैशेस डाल दिए आपके पास। तो, तो ये सारी की सारी आपके पास ऑप्शन रही क्रिएट लाइन की। उसके बाद है आपके पास क्रिएट रेक्टेंगल। क्रिएट रेक्टेंगल के थ्रू हमने ये रेक्टेंगल क्रिएट की जिसमें सारे के सारे इस रेक्टेंगल के हमने डायगोनल एलिमेंट्स दिए हैं 50 25।
ये 50 और ये 25 और दूसरा है 150 75 ये x में 150 और y में ये 75 ये वाला पॉइंट रेक्टेंगल के डायगोनल एलिमेंट्स दिए जाते हैं मेन प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट्स तो ये उसके अगेंस्ट आपके पास उसके मिन मैक्स निकाल के पूरी की पूरी रेक्टेंगल आपके पास प्लॉट कर देता है। तो मेनली ये आपके पास जो है इस प्रोग्राम की आउटपुट आएगी। उसके अलावा हम डिफरेंट किस्म की और ऑप्शंस यूज कर सकते हैं। एक तो ये आपके पास क्रिएट लाइन की ऑप्शन दिखाई, एक लाइन क्रिएट की मैंने। इसके एक्स वाई कोऑर्डिनेट्स तब्दील किए जा सकते हैं, जिससे ये आपके पास ये आई लाइन जो क्रिएट हुई है ये शिफ्ट हो सकती है। आइटम कॉन्फ़िगर की ऑप्शन के थ्रू हम इसकी डिफरेंट किस्म की ऑप्शंस जो हैं वो चेंज कर सकते हैं, लाइक फील कलर तब्दील कर दिया, लाइक डैशेस डाल दी, इस तरह की ऑप्शंस। अगर हम कोई आपके पास आइटम आई डिलीट करना चाहते हैं आपके पास कैनवस में से, तो वो डिलीट भी हो जाता है डब्ल्यू डॉट डिलीट से। और अगर हम पूरे का पूरा कैनवस के तमाम आइटम रिमूव करना चाहते हैं तो डब्ल्यू डॉट डिलीट के अंदर ऑल पास कर दिया जाता है। ये तमाम की तमाम ऑप्शंस भी मौजूद हैं। इसके अलावा टीकिंटर जो है आपके पास वो डिफरेंट किस्म के स्टैंडर्ड आइटम्स जो हैं उनको सपोर्ट करता है। आर्क क्रिएट कर सकते हैं हम, बिटमैप जो है आपके पास वो क्रिएट कर सकते हैं, इमेज, बिटमैप इमेज भी और फोटो इमेज इंस्टेंस भी। उसके अलावा लाइन क्रिएट कर सकते हैं, ओवल क्रिएट कर सकते हैं। ओवल हो गया, इसमें आपके पास सर्कल भी हो सकता है, इलिप्स भी हो सकती है, it depends on the parameters. Polygon, rectangle, text, window, ये तमाम के तमाम आपके पास काम जो है वो कैनवस आपके पास करता है। तो ये था आपके पास मेनली आपका कैनवस गैजेट। अच्छा, कैनवस गैजेट जो है आपके पास वो विंडो कोऑर्डिनेट सिस्टम यूज करता है आपके पास, लाइक ज़ीरो ज़ीरो आपके पास जो है इसका टॉप लेफ्ट कॉर्नर है। ये आपके पास जिस तरह मैंने इधर भी क्रिएट करके दिखाया था, मैंने बताया था कि ये ज़ीरो ज़ीरो है। तो आपके पास जो है वो टीकिंटर जो है आपके पास, सॉरी कैनवस गैजेट जो है आपके पास वो कोऑर्डिनेट सिस्टम यूज करता है। उसके अलावा हम कैनवस गैजेट के थ्रू जो है वो डिफरेंट किस्म के और काम कर सकते हैं, लाइक हम पाई स्लाइसेस बना सकते हैं और पॉलीगॉन्स बना सकते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं। और ये बिल्कुल आपके पास जब क्यों कोऑर्डिनेट सिस्टम को जब यूज़ करता है तो बिल्कुल ऐसे है जैसे इसके अंदर पूरे का पूरा लाइक ज्योमेट्री मैनेजर पूरे का पूरा काम कर रहा होता है, जो हम पहले यूज़ करते रहे हैं। लास्ट लेक्चर में भी इस चीज़ को हमने डिक्लेयर किया था।
उम्मीद करता हूँ आपको जो है ये कैनवस समझ आ गया होगा। फिर भी किसी भी मुश्किल की सूरत में आप लोग मेरे से राब्ता कर सकते हैं व्हाट्सएप पर। और उसके अलावा कैनवस की और बहुत सारी ऑप्शंस हैं, उन सारों को जाके अप्लाई करके देखिएगा और जो है आपके पास किसी भी मुश्किल सूरत में मुझे कांटेक्ट कर लीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।